हेलो दोस्तों, welcome to my channel medicine choice. कैसे हैं आप लोग? आज मैं बताने वाला हूं आप लोगों को r.b.tone के बारे में। r.b.tone एक बहुत ही अच्छी दवा है। कमजोरी हर इंसान की समस्या बनती जा रही है, जैसे शरीर में थकावट होना, पैर हाथ में झंझनाहट होना, शरीर में खून की कमी होना, भूख नहीं लगना, ये सारी समस्या जनरल लोगों को लगभग दी जा रही है। इसी कमजोरी को दूर करने के लिए आज मैं आप लोगों को r.b.tone के बारे में बताने वाला हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। r.b.tone एक बहुत ही बेहतरीन दवा है। r.b.tone की क्या-क्या खासियत है, इसके क्या Side effect हैं, इसे कैसे यूज किया जाता है, इसे किन परिस्थितियों में यूज किया जाता है और डॉक्टर इसे कब लिखते हैं, इन सारी बातों को आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। r.b.tone खून की कमी को बहुत ही अच्छी तरीके से दूर कर देता है। जैसे किसी पेशेंट की शरीर में खून की कमी हो गई हो, अगर उस पेशेंट को दो r.b.tone अगर कंटिन्यू पिला दे एक के बाद एक, तो वह पेशेंट पूर्णतः पहले जैसा हो जाएगा। इसे मेडली फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाया जाता है। इसे डॉक्टर तब लिखते हैं जब किसी पेशेंट के शरीर में खून की कमी हो जाती है या उसे हमेशा थकावट सा महसूस होता रहता है या उसे पैर हाथ में झुंझुनाहट सी होती रहती है, सर में हमेशा दर्द होता रहता है, उन परिस्थिति में डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। दोस्तों, इसके कंपोजिशन के बारे में बात करें, सबसे पहले इसमें आयरन मिला हुआ है जो खून की कमी को बहुत ही अच्छी तरीके से दूर करती है। फॉलिक एसिड है, विटामिन B12 है, विटामिन सी सिरप है। दोस्तों, ये सारी कमजोरी को दूर करने वाली ही इसमें कंपोजिशन मिलाई गई है। दोस्तों, इसमें इसमें कंटेंट्स के बारे में बात करें तो ये 10 एम एल के कंटेंट्स में आता है। इसमें आयरन 30 एम जी मिला हुआ है, फॉलिक एसिड 0.5 एम जी और विटामिन B12 के बारे में बात करें तो 2.5 एम सी जी मिला हुआ है। और विटामिन सी के बारे में बात करें तो 3.8 मतलब कि 38 एम जी सबसे ज़्यादा विटामिन सी मिला हुआ है। दोस्तों, इससे कमजोरी तो क्या, कमजोरी कितनी भी कमजोरी हो वो सारी तुरंत खत्म हो जाती है। इसके डोजेस के बारे में बात करें दोस्तों तो इसे 10 एम एल सुबह शाम खाना खाने के बाद या नाश्ता करने के बाद रोज़ लें। वैसे इस पर कंपनी का भी डोजेज लिखा हुआ है, एडल्ट के लिए 10 एम एल दो बार और एक ईयर के लिए एक ईयर से ऊपर यानी 1 ईयर एबव 5 एम एल वन स्पून यानी एक चम्मच एक बरस से ऊपर के बच्चों के लिए पाँच एम एल सुबह शाम रोज ले। इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें दोस्तों तो इसके साइड इफ़ेक्ट किसी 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 पेशेंट के पेट में हल्की सी दर्द होने लगती है, जिसे गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, उन पेशेंट को थोड़ी थोड़ी पेट में दर्द होने लगती है।
सो दोस्तों, बिना डॉक्टर के सलाह से यह दवा ना लें। दवा लेने से पहले डॉक्टर का सलाह ज़रूर ले लें या किसी दुकानदार से ज़रूर इसके बारे में सलाह ले लें।
आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।